Hello Friends, Assalamualaikum and Welcome to Tech들 तो आप अपने phone की setting में चले जाते हैं और उसके बाद यहाँ पर नीचे स्क्रोल करते हैं तो यहाँ पर आपको Google दिखता है तो आप इसको open करलेते हैं अब यहाँ पर आप open करते हैं, तो open करने के बाद आपको यहाँ पर आपका email account आपको यहाँ पर दिख जाता है, उसके बाद यहाँ पर आप नीचे करते हैं, तो यहाँ पर आपको दिखता है auto fill, तो यह auto fill होता क्या है, हम इसका इस्टमाल कैसे कर सकते हैं, इस video में आपको ब AutoFill with Google मतलब क्या होता यहाँ पर आपकी personal information जो भी आपकी information आपका नाम है वो automatic ही fill हो जाएगा आप कोई भी website में login करने जाएंगे तो automatic Google को याद रहेगा वहाँ पर आपका नाम डाल देगा क्यों आपने Google ID में आपका नाम और सब चीज सेफ करके रखे हैं आपका address आपके flip card म या कहीं पर भी आप अपना address जालेंगे किसी भी application में आप अपना address जालेंगे तो automatic ही यहाँ से डल जाएगा आपको बार बार डालने की जरुद नहीं होगी payment method की भी आपको जरुद नहीं होगी आपकी credit card या debit card की detail खुद बाखुद वहाँ पर डल जाएगी और most important password तो यह यहाँ पर आपके सब password save होते हैं आपने जितने भी password डाले होंगे अपने फोन में आपके जितने भी application website connect होंगी आपके सब password यहाँ पर आपके save होते हैं तो यहाँ से आप अपने password भी देख सकते हैं आपका कौन सा application का क्या password है तो यही होता है autofill with google और उसके बाद यहाँ SMS verification codes का option आपको देखता है तो इस पर आप click करते हैं तो यहाँ पर autofill verification code आता है तो autofill verification code होता क्या है आपको जो भी OTP code आता है जब आपको इसा भी account create करते हैं तो आपको देख देख कि SMS में जाने की जरुद नहीं है code को डालने के लिए आपका automatic यहाँ पर fill हो जाएगा code आपको कहीं जाने की जरुद नहीं है देखने की जरुद नहीं बार से वीडियो पसंद आई हो तो text store को subscribe कर दे अपना बहुत ज़्यादा ख्यार रखिए अलाफिस